जमवारामगढ़ उपखंड क्षेत्र की नायला ग्राम पंचायत की सालेरी के ढाणी से लापता हुए बालक आलोक उर्फ सन्नी शर्मा का कानोता थाना पुलिस द्वारा सुराग नहीं लगने पर सर्व समाज का गुस्सा फूट पड़ा। आज सुबह 10 बजे कानोता थाने पर हजारों लोगों ने आकर धरना प्रदर्शन कर रोड जाम कर दिया। भारी भीड़ को देखते हुए कानोता थाना अधिकारी भगवान सहाय ने उच्च अधिकारियों को अवगत कराया। बस्सी एसपी फूलचंद मीणा मौके पर पहुंचे। ये धरना प्रदर्शन सालेरी की ढाणी से लापता हुआ बालक आलोक उर्फ सन्नी शर्मा के परिजन व सर्व समाज द्वारा दिया गया था, जिसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष हरियाणा ब्राह्मण समाज के युवा नेता बाबूलाल टीलावाला, जमवारामगढ़ पूर्व विधायक गोपाल मीणा, जमवारामगढ़ प्रधान रामफुल गुर्जर, एसटी मोर्चा के अध्यक्ष जितेंद्र मीणा, पंचायत समिति सदस्य श्रीमती सुमन मीणा, विप्र फाउंडेशन के प्रदेश अध्यक्ष राजेश कर्नल साहब का विशेष सहयोग रहा। गोरक्षक प्रकाश शर्मा रानीवास, हनुमान शर्मा राकेश रलावता, पिंटू शर्मा कोलीवाड़ा, जमवारामगढ़ हरियाणा ब्राह्मण समाज के अध्यक्ष व अनेक ग्राम पंचायतों के सरपंच वो बालक आलोक उर्फ सन्नी शर्मा के पिता माता सभी क्षेत्रों से आए हजारों महिलाओं पुरुषों ने धरने में शामिल हुए। जब धरने पर बैठे जमवारामगढ़ पूर्व विधायक गोपाल मीणा ने बताया कि जब तक बालक नहीं मिलता धरना जारी रहेगा, तो एसपी बस्ती फूलचंद मीणा ने पाँच दिन का टाइम मांगा, तब जाके धरनार्थियों ने धरना समाप्त किया। धरना प्रदर्शन करने वाले लोगों ने पुलिस अधिकारियों को अवगत कराया कि पाँच दिन में बालक को पुलिस नहीं ढूंढ पाई तो फिर आंदोलन करेगा। सर्व समाज सालेरी की ढाणी से लापता हुआ बालक ने सालेरी की ढाणी से लापता हुआ बालक 9 फरवरी से गायब है, लेकिन 14 दिन बाद भी पुलिस बालक को ढूंढने में नाकाम रही। इससे लोगों में नाराजगी जाहिर की है। जयपुर जिला ब्यूरो चीफ सत्यनारायण शर्मा की रिपोर्ट।